मट्टी का कुम्हार से कोई आज का नहीं सद्यों का रिष्टा है जब कोई पहला इनसान मिट्टी से तखलीक हुआ मट्टी का ये बुथ कितने बरसों से पता नहीं कितने एहदों के नक्षों निकार को अपने अंदर समोय हुए है जब का ये बुथ कितने एहकतर नहीं से तखलीक है झाल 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 इस सदियों की दास्तान में कुमहार कई तहजीबों की बुन्याद भी रखता आया है जो के वक्त के साथ साथ अपनी पहचान को मजबूत करते चली गई मट्टी के इस बनावट के अमल में उसकी आखें उस तखलीक की तलाश में रहती हैं जो उसके हाथों से बन कर जमाने की जरूरत बनेगी इसमें कोई शक नहीं के कुमहार इनसानी तहजीब का पहला फनकार था और इसके साथ साथ इनसानी तारीख का पहला तारीख धान भी था पहचान के इस पूरे सफर में उसे हर जगा मट्टी में उसकी तखलीक के नक्ष दिखाई देने लगते हैं कोई सौ सालों से कुमहार तखलीक की वही मनजलें तै करता दिखाई देता है जो के पहले इनसान ने अपनी जरूरतें पूरी करने के लिए मट्टी पानी और आग से तखलीक की थी यही वज़ा है कि आज के तरकी आफ़ता दोर में स्टील, जस्त, शिशा और रबर के बरतनों की वज़ा से इनसान का मिट्टी से रिष्टा तूटता जा रहा है लेकिन सब कुछ बदलने के इलावा जो नहीं बदला वो है कुमार से मट्टी का रिष्टा यहे मुल्तान का रहने वाला शफीक कुमार अभी तीन साल का था के वालिद का साया सर से उट गया और जमाने की धूब की लपेट में आ गया अपने खेलने कूदने के दिनों में लोगों के बच्चों को खिलाने के लिए अपने हातों से खिलोने बनाने लगा शफीक कुमार अपनी मा का कलोता बेटा है घर का सहारा बनने के लिए वक्त से पहले जमाने का बोज उठाने का आदी हो गया मेरा काम जड़ाए बरतन बलावन दाए कोज अर्चा पहले साको इवे नजरा नहीं के जड़ाने काम बिरकुल खतम थी वे थी पर होन मैं गयारूं बाले को गया उत्ता भाइं के लिए ठेके उत्तावी लोग गोरेवी काम करें ने काम सिख दें मैं उन्ना अंदर अले काम सिखाए और इतना के होन इतना गुनिवस्टी हैं चिभी जड़ाना ही काम को सिखेने पहने बड़ी यह करेने पहनते होन नजर आने के मेरा काम मर्सी कहना जिन्दा राजी शफीक कुमार हर साल यूरप का दोरा करता है शफीक कुमार अपनी जिन्दगी से काफी मुतमाई नजर आता है बेशक उसने बहुत इज़त कमाई है उसे फन का सफीर भी कहा जा सकता है उसके फन के अद्राफ के लिए उसको बड़े छोटे पेमाने पर असनाद भी दी एक दिन जरूर ऐसा आएगा जब कुमार की जिन्दगी भी बतले की लमहा लमहा बदलती इस मादा परस दुनिया में जहां इनसान एक मशीनी जिन्दगी इखत्यार कर गया है वहां कुमार और मिट्टी का रिष्टा अजल से अबद तक है जिन्दगी जब्रे मुसलसल की तरह काटी है जाने किस चुर्म की पाई है सजा याद नहीं जाने किस चुर्म की पाई है जाने किस चुर्म की पाई चिर ऑई है झाल झाल